प्राइवेट स्कूल और कॉलेज मैनेजमेंट आज हमारे देश में सबसे बड़े माफिया बन चुके हैं। यह पेरेंट्स से फीस नहीं, लगान वसूलते हैं। 4 मई के सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन भी nagpur के प्राइवेट स्कूल नहीं कर रहे हैं। शहर के सारे बड़े प्राइवेट स्कूल फीस वसूलने के लिए पेरेंट्स पर लगातार दबाव बना रहे हैं और उनके बच्चों को परीक्षा में फेल करने एवं भविष्य खराब करने जैसी धमकियां भी दे रहे हैं। nagpur का डीपीएस स्कूल जो कि कामठी रोड पर है, उन्होंने भी अपनी फीस के लिए बच्चों को ऑनलाइन से हटा दिया, रिजल्ट भी रोक दिया एवं पेरेंट्स को धमकियां भी दी। इसी शिकायत को लेकर बड़ी संख्या में पेरेंट्स डीपीएस स्कूल पहुंचे। स्कूल के एक पेरेंट की जानकारी पर नगर सेवक एवं समाज सेवी जो कि पिछले एक महीने से nagpur शहर के सभी सरकारी हॉस्पिटल में एडमिट corona पेशेंट को भोजन एवं दवाइयां उपलब्ध करा रहे बंटी शेलके भी स्कूल पहुंच गए और उन्होंने सभी पेरेंट्स की समस्याओं को सुना और कहा कि अगर मैं nagpur के बच्चों को उनका अधिकार नहीं दिला सकता तो मेरा किसी भी राजनीतिक पद पर होने का कोई मतलब नहीं, चाहे वह राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार, मैं दोनों का विरोध करता हूँ। अगर वह जरूरी सुविधाएं nagpur वासियों को नहीं दे रहे हैं जो कि उनका हक है। डीपीएस स्कूल से सभी पेरेंट्स कलेक्टर ऑफिस पहुंचे और वहां पर कलेक्टर से निवेदन किया कि तुरंत प्रभाव से आप सभी प्राइवेट स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस बंद करने का आदेश दें, जो कि सिर्फ फीस वसूलने के लिए चालू की गई है, एवं जिन्हें ऑनलाइन क्लास की लिंक से हटाया है उस बच्चे को तुरंत लिंक भेजें। अगर प्राइवेट स्कूलों ने फिर से पेरेंट्स को परेशान किया तो nagpur शहर के सभी प्राइवेट स्कूल के पेरेंट्स सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन करेंगे, क्योंकि पेरेंट्स के पास इसके अलावा कोई उपाय नहीं है। पिछले एक साल से पेरेंट्स शासन और प्रशासन के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन कहीं भी कोई सुनवाई नहीं हो रही है, क्योंकि प्राइवेट स्कूल के मैनेजमेंट में सभी राजनीतिक पार्टियों के नेता ही पार्टनर है। अब पूरे देश के पेरेंट्स के पास आंदोलन ही एकमात्र रास्ता है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट।